स्नेक वेनम केस तो चल ही रहा है एलविश के ऊपर। आप लोगों को पता है कि एलविश के क्लोज फ्रेंड को भी जो है नोएडा पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है, विनय को। विनय जो है उस वक्त भी एलविश के साथ थे जब एलविश ने जो है Bigg Boss OTT season two की ट्रॉफी जीती थी। अब जो है ये शायद आप लोगों को पता चल गया होगा, बट आप लोगों ने हर जगह पर वीडियो देखी किस तरीके से नोएडा पुलिस जो है विनय को लेके जा रही है, किस तरीके से जो है वहाँ पर कैमरामैन जितना भीड़ जमाए हुए है, कितना धक्का मुक्की हो रहा है इस इंसान के साथ, इस विनय के साथ। मुझे पता नहीं भाई, मैं तो इससे पहले विनय के बारे में मैं जानती नहीं थी, बट अब मुझे पता चला है कि Elvish Yadav के बहुत ही क्लोज फ्रेंड है, उनको जो है अरेस्ट किया गया है। एलविश कोई भी पार्टी ऑर्गेनाइज करते थे तो इन्हीं के थ्रू से जो है पार्टी ऑर्गेनाइज की जाती थी, यही पार्टी ऑर्गेनाइज जो करके जो है देते थे Elvish Yadav को। तो Elvish Yadav जो है अब इस वक्त कस्टडी में है। कस्टडी में काफ़ी सारे सवाल जो है पूछे जा रहे होंगे। धीरे धीरे जो है एलविश के सवाल जवाब होने के बाद जो है अब तक दो अरेस्ट हो चुके हैं, एक तो विनय का और एक और बंदे का जो है अरेस्ट कर लिया है इसी केस में नोएडा पुलिस ने। अब रही बात विनय की, विनय को ऐसे देख के मुझे काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा। मे बी शायद ये सब चीज़ें ऐसी ही होती होंगी, पुलिस जो है आ, ऐसे लोगों के साथ ऐसे ही बिहेव करती होगी। हाँ, क्योंकि हम लोग तो इन, इन सब चीज़ों में है नहीं और हमें हमने ये सब चीज़ें देखी है नहीं। मे बी शायद आप में से कुछ लोगों ने ऐसी चीज़ें देखी हों और मे बी शायद आप में से कुछ लोग ऐसे हों जो कि मेरे जैसी सोच रखते हैं कि भाई हमने कभी देखा नहीं। और विनय को ऐसे देख के जिस तरीके से पैप्स ने मतलब कि पूरा ऐसा मूवी वाला सीन बन गया था कि आप बताइए आप पॉइजन क्या, आप क्या जहर बेचते हैं क्या, आप ही ने पार्टी, आपने पार्टी ऑर्गेनाइज करवाई थी, आप एलविश के दोस्त हैं क्या, आपका नाम इसमें आया है। बहुत ही तरीके से और बहुत ही तीखे करारे सवाल जो है वो मीडिया पूछती हुई नजर आई। अभी देखेंगे, अभी चौदह दिन की पंद्रह दिन की जो कस्टडी मिली है नोएडा पुलिस को एलविश की, एलविश जो है लगातार अंदर सब सवाल जवाब में घिरे होंगे। बहुत ही मुश्किल टाइम जो है एलविश का चल रहा है। मैं बस यही चीज़ चाहूँगी कि जो भी सच्चाई है वो सामने आए, बस ऐसा ना हो कि कोई फंसाने की कोशिश कर रहा है और एलविश जो है बस फंस के रह जाए और उसकी सक्सेस से जो लोग जलते हैं उन्होंने ही अगर ऐसी चीज़ की है वो जीतने नहीं चाहिए। और अगर सच में एलविश ने ऐसी गलती की है तो वो भी सच सामने आए, उसके लिए भी सब लोग तैयार है, सच्चाई जानने के लिए सब लोग तैयार हैं। अब आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में बताइए। क्या आपको लगता है कि Elvish Yadav ने ये सब चीज़ें की है और पूछताछ में विनय का नाम Elvish Yadav ने ही लिया है, इसीलिए नोएडा पुलिस ने जो है उसको अरेस्ट कर लिया है? क्या है आपका कहना कमेंट बॉक्स में बताइए ज़रूर।